Hello students, welcome back. Let's learn something new today. तो आज हम जानेंगे माई युनिफॉर्म के बारे में। युनिफॉर्म का मतलब होता है एक जैसा, तो सभी बच्चे एक जैसे ड्रेस पहन करके स्कूल जाते हैं, तो उसे हम युनिफॉर्म कहते हैं। तो हमारा पहला सेंटेंस है, इसका मतलब है, मैं युनिफॉर्म पहन करके वर्दी पहन करके विद्याले जाता हूँ, यानि स्कूल जाता हूँ, तो आपको कहना है, अगला सेंटेंस, यानि सभी बच्चे एक जैसा युनिफॉर्म पहनते हैं। तो सभी बच्चे एक जैसी वर्दी पहनते हैं। तो आपको कहना है, यानि एक लड़का जो है वो पतलून पहनता है। तो हमारा अगला सेंटेंस है, तो रेड सर्कल के अंदर जो ड्रेस है उसे स्कर्ट कहते हैं। तो आपको कहना है, यानि एक लड़की जो होती है वो स्कर्ट पहनती है। नेक्स्ट सेंटेंस, इसका मतलब है, मैं अपनी यूनिफॉर्म के साथ, मैं अपने स्कूल ड्रेस के साथ, बलाक शूज पहनता हूं। काले जूते पहनता हूं। तो आपको कहना है, I wear black shoes with my uniform. I wear black shoes with my uniform. I keep my uniform neat and clean. I keep my uniform neat and clean. तो इसका मतलब है, मैं अपने यूनिफॉर्म को साथ सुथरा रखता हूं या रखती हूं। तो आपको कहना है, I keep my uniform neat and clean. जब आप से कोई पूछे, Do you keep your uniform neat and clean? क्या तुम अपने यूनिफॉर्म को साथ सुथरा रखते हो या रखती हो, तो आपको कहना है, Yes, I keep my uniform neat and clean. हमारा लास्ट सेंटेंस है, I like to wear my uniform. तो इसका मतलब है, मुझे अपना यूनिफॉर्म पहनना बहुत पसंद है. तो अगर आप से कोई पूछे, Do you like to wear your uniform? तो आपको कहना है, Yes, I like to wear my uniform. So students, हमारा ये वीडियो यहीं complete होता है, अब आप इससे related assignments करिए, और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, और इस वीडियो को भी जरूर लाइक करिए. Thank you students.